हेलो एवरिवन, वेलकम टेऊर यूटीब चैनल, बैंकिंग विधर्ड आज मैं आप सभी के साथ हम हमारे अर्थमेटिक के टॉपिक्स को कैसे पर बना सते हैं उसकी इस्ट्राइटेजी शेयर करूगे जो major arithmetic के topics होते हैं वो यह ही हैं इन्वी में से mostly जो हमारा arithmetic का portion है वो आता है ratio, percentage, average, mixture and aggregation, time and work, speed, time, distance, profit and loss, probability आपको यह topic इसी sequence में cover करने हैं और हर एक topic पर आपको दो दिन का time devote करना है जिसमें से आप first day आप अपने concept को clear करने के लिए devote कर सकते हैं और second day आपको उनकी practice अच्छे से करनी है अब आपको यह तीन step में करना है पहला step क्या होगा कि आपको उने basic clear करने हैं अब आप कहीं से किसी video से किसी notes से cover कर सकते हैं second method है कि आपको कुछ particular question को करने की fast tricks होते हैं जिसे हम हमारा prelims को बहुत easily clear कर सकते हैं आपको वो tricks select करनी है और उनकी अच्छे से practice करनी है third step होगा कि आपको जितने जाद हो सके questions की practice करनी है ताकि जो आपने सीखा है आप उसको implement कर सकें जो sources को आप follow कर सकते हैं वो है practice के लिए आप google कर सकते हैं PDF को prelims and mains both telegram पे बहुत सारी PDFs available है question की practice के लिए आप हाँ से वो PDF ले सकते हैं and third जो source है वो है books आप इन तीनों में से कोई भी book follow कर सकते हैं Ace Quant जो की adda to four or seven की side से है second book है quantum cat पर सर्वेश के वर्मा and third one is Quanta जो की Ashish Arora sir की book है अगर आप इन three easy steps को follow करते हैं तो आप बहुत जल्दी within a short span of 18 days आप अपने arithmetic के topic को बहुत strong बना सकते हैं एक चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है वो कि आपको pre और mains यानि कि एक simple level basic level और hard level के तोनों questions की practice साथ में ही करनी हैं ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ pre पे focus करते जा रहे हैं बहुत easy easy questions को ही करते जा रहे हैं और difficult questions को आप skip कर रहे हैं अगर ऐसा आप करोगे तो आप mains को qualify नहीं कर पाऊगे आप बहुत problem होगी आपको बाद में तो बेटर है कि आप अपने concepts को basic से hard level तक साथ में ही strong बनाए Thank you तो like, share and subscribe for more strategic videos